shakarkandi को आज स्टीम नहीं किया जाएगा, इसको boil करके हम तैयार करेंगे। इसको boil करने का क्या तरीका है, इसको कितना टाइम लगेगा और ये कैसे तैयार होती है। आज हम yummy Food Cooking में shakarkandi को boil करने का तरीका बताएंगे और वो भी इतने कम टाइम में। चलते हैं हम अपनी recipe की तरफ। एक गिलास पानी का ले लेंगे, पानी का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ एक गिलास पानी में ही ये shakarkandi boil हो जाती है। एक गिलास पानी डालकर shakarkandi इसमें रख देंगे। Shakarkandi कढ़ाई में रखने के बाद इसको सिर्फ और सिर्फ सात मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे। लो फ्लेम पर इसको रख दिया गया है, इसको ज़्यादा टाइम पर नहीं रखना। ये हमारे सात मिनट पूरे हो चुके हैं और सात मिनट में ये हमारी shakarkandi बिल्कुल boil हो चुकी है, यानी कि मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुकी है। अब हम इसको उतारेंगे और इसको ठंडा होने के बाद छील कर आपके सामने सर्व भी करेंगे। इस बात का ख्याल रखा जाए, जब भी shakarkandi को boil किया जाता है इसको मुकम्मल तौर पर boil नहीं किया जाता, इसका एक हिस्सा सख्त होना चाहिए, यानी कि इसको ज़्यादा boil किया जाए ये बहुत ज़्यादा नरम हो जाती है, देखने और ना ही खाने में अच्छी लगती है, यानी कि ये हलवा की तरह तैयार हो जाती है, इसलिए इसको थोड़ा सा सख्त रखा करें। और जब इनके छिलके उतारे जाते हैं तो कोशिश करें ये रेशे नुमा जो धागे होते हैं इनको भी साथ साथ उतार लिया करें, क्योंकि अगर इसको ना उतारेंगे तो खाने में ये जब मुंह में आते हैं तो बिल्कुल भी टेस्ट अच्छा नहीं लगता। इसलिए कोशिश करें छिलकों के साथ साथ इन धागों को भी, यानी कि रेशे नुमा धागों को भी उतार दिया करें। जैसा कि ये shakarkandi थोड़ी सी सख्त है, ये जैसा कि आपको नज़र आ रहा है, थोड़ी सी इस तरह की सख्त होना ज़रूरी है। जब आप boil करेंगे, boil करने के बाद जब इस तरह आप इसको काटेंगे तो आपको ख़ुद ब खुद महसूस हो जाएगा कि shakarkandi को इस तरह होना बहुत ज़रूरी है। हम shakarkandi को चाहे chaat masala डालकर भी खा सकते हैं, चाहे इसके ऊपर कोई भी चटनी डालकर आप खा सकते हैं। जैसा कि ये आलू बुखारा इमली की चटनी तैयार हुई हुई थी, इसको भी हम डालकर खा सकते हैं। इसकी भी recipe आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। आलू बुखारा चटनी की recipe आपको यम्मी फूड चैनल पर ही मिल जाएगी। जैसे आपको पसंद हो, चाहे chaat masala डाल लें, चाहे चटनी डाल लें। जी व्यूअर, ये हमारी shakarkandi boil हो चुकी है और बहुत ही ज़बरदस्त हमारी shakarkandi तैयार हो चुकी है।
Shakarkandi को स्टीम करने का भी तरीका बताया गया है, ऊपर आई बटन पर उसका लिंक दे दूँगी। Shakarkandi को स्टीम करने का तरीका भी बहुत आसान है और बहुत ही टेस्टी तैयार होती है। उम्मीद करती हूँ आज की ये recipe आपको पसंद आई होगी। अगर आपको आज की ये recipe पसंद आई, एक लाइक ज़रूर कर दिया करें और आप अपना फीडबैक भी ज़रूर दिया करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दिया करें और बेल आइकॉन बटन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली लेटेस्ट न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सके। इंशाल्लाह कोशिश करें कि इसी तरह अच्छी से अच्छी वीडियो आपके लिए लेकर आया करें। खुश रहें, खुशियाँ बांटें। इस दुआ के साथ हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट न्यू वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।